आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं पुरुष अपने private part या गुप्तांग के कालापन को कैसे दूर करें। कालेपन को दूर करने के लिए आप शहद और नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप अपने private part ko gora बनाने वाले उपाय खोज रहे हैं तो नींबू का रस और शहद आपकी मदद कर सकता है। private part ko gora बनाने के लिए आप एक नींबू के रस में कुछ बूंदें शहद की मिला लें। इस मिश्रण को अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसे अपने private part पर लगाएं और हल्की मालिश करें। इसके बाद इस मिश्रण को 10 से 15 मिनट तक अपने private part पर लगे रहने दें। फिर सामान्य पानी से अपने private part को धो लें। नियमित रूप से प्रतिदिन उपयोग करने के दौरान यह मिश्रण आपके private part ko gora बनाने में सहायक है। जो पुरुष अपने private part के रंग से संतुष्ट नहीं हैं, उन्हें नींबू और बेसन का इस्तेमाल करना चाहिए। नींबू और बेसन के मिश्रण का प्रयोग private part ko gora बनाने के उपाय में शामिल किया जा सकता है। अधिकांश महिलाएं अपने चेहरे के डार्क स्पॉट्स को दूर करने के लिए बेसन, हल्दी और नींबू के रस का इस्तेमाल करती हैं। इसी तरह से पुरुष भी अपने private part के कालेपन को दूर करने के लिए बेसन और नींबू के रस का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप एक कटोरी में एक छोटा चम्मच बेसन लें और इसमें 10 मिलीलीटर दूध के रस को मिलाकर एक पेस्ट तैयार कर लें। यदि पेस्ट बहुत गाढ़ा है तो आप इसमें पानी मिला सकते हैं। इस मिश्रण को आप अपने private part के ऊपर लगाएं और फिर जब मिश्रण सूख जाए तो आप इसे सामान्य पानी से धो लें। ऐसा करने से आप अपने private part के रंग में कुछ ही दिनों में अंतर महसूस कर पाएंगे। private part ko gora बनाने के लिए आप संतरे के छिलके का इस्तेमाल कर सकते हैं। संतरे के छिलके में त्वचा को गोरा बनाने वाले गुण होते हैं। इसके अलावा इसमें विटामिन सी भी उच्च मात्रा में होता है। private part ko gora करने के लिए आप संतरे के सूखे छिलके का पाउडर तैयार करें। एक बड़ा चम्मच संतरे के छिलके के पाउडर लें और इसमें कुछ शहद मिला लें। इस पेस्ट को आप अपने private part की त्वचा पर लगाएं। लगभग 10 मिनट के बाद या पूरी तरह से सूख जाने के बाद आप इसे ठंडे पानी से धो लें। यह आपके private part के रंग को गोरा करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। private part का कालापन दूर करने के लिए आप अंडे के सफ़ेद भाग और शक्कर का उपयोग कर सकते हैं। कुछ महिलाएं इस मिश्रण का उपयोग प्राकृतिक वैक्स के रूप में भी करती है, लेकिन यह मिश्रण private part ko gora बनाने के लिए सबसे अच्छा तरीका भी है। इसके लिए आप एक अंडा लें और इसे पीली जर्दी को निकाल दें। अब इस अंडे के सफ़ेद भाग में कुछ चीनी लें और इसे अच्छी तरह से मिलाएं और एक गाढ़ा पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को आप अपने private part पर लगाएं और सूखने दें। इसके बाद आप इस मिश्रण को सूखने पर इसे फेस पैक की तरह हटाएं। ऐसा करने से आपको private part के रंग को गोरा करने में काफ़ी मदद मिलेगी।
अगर आप अपने private part ko gora करना चाहते हैं तो एलोवेरा का इस्तेमाल कर सकते हैं। एलोवेरा विभिन्न प्रकार की त्वचा समस्याओं को प्रभावी रूप से दूर करता है, लेकिन एलोवेरा और ककड़ी से बने पेस्ट का उपयोग आप private part के कालेपन को दूर करने के लिए कर सकते हैं। ककड़ी में शीतलन गुण होता है जो त्वचा को आराम दिलाने में सहायक होता है। इसके अलावा एलोवेरा के औषधीय गुण त्वचा के रंग को साफ करने में सहायक होते हैं। आप अपने private part ko gora करने के लिए घरेलू नुस्खों के तौर पर ककड़ी और एलोवेरा का पेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप ककड़ी का पेस्ट बनाएं और इसमें एलोवेरा जेल को शामिल करें। इस पेस्ट को आप अपने private part की त्वचा पर लगाएं। एलोवेरा में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीसेप्टिक और जीवाणुरोधक गुण होते हैं जो त्वचा में मौजूद विषाक्तता को दूर करने और त्वचा को प्राकृतिक रूप से गोरा बनाने में सहायक होते हैं। आप अपने private part ko gora बनाने के लिए बेकिंग सोडा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यह private part ko gora बनाने का सबसे प्रभावी घरेलू उपचार है। इसके लिए आप बेकिंग सोडा में पानी मिलाकर एक पेस्ट बनाएं। इस पेस्ट को अपने private part के ऊपर लगाएं और सूखने दें। सूखने के कुछ देर के बाद आप सामान्य पानी से इसे धो लें। private part पर बेकिंग सोडा का उपयोग करते समय इस बात का ध्यान दें कि इसे private part पर ज़्यादा देर तक न छोड़ें। इस तरह से आप सप्ताह में दो से तीन बार बेकिंग सोडा का उपयोग करके अपने private part ko gora बना सकते हैं। आप अगर अपने private part ko gora बनाना चाहते हैं तो आप लगातार जैतून के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपने हाथों में थोड़ा सा जैतून का तेल लें और अपने private part की हल्की मालिश करते हुए लगाएं। नियमित रूप से इसका इस्तेमाल करने से आपके private part के रंग को गोरा करने में सहायता मिलेगी। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया।